हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. विषय आज का एक ऐसा ब्रह्मास्त्र जो भूलने नहीं देगा आपका प्यार। कभी सोचा है आपने ऐसा कि आप किसी को जब प्यार करें तो वो सामने वाला आपके प्यार को कभी ना भूले? चाहत तो हर किसी के मन में होती है, लेकिन मिलता किसे है? जो भाग्यशाली होता है, जिसके जन्मांक में ग्रहों से बल मिला होता है। तो आज कुछ ऐसा ही प्रयोग लेकर के आएंगे। वैसे तो अभी तक हम लोग सामान भूला करते थे, बरसात में छतरी भूला करते थे, नोट्स बुक भूला करते थे जब स्कूल जाते थे। ये मोहब्बत भूलने की कला जिसे छल कहा जाता है, ये कहां से आ गया भैया? ये भी जानने वाली बात है। तो एक बड़ा रोचक सा विषय लेकर के हम आए हैं और ये विषय आपके व्यक्तिगत जीवन को कहीं ना कहीं संवारने में मदद करेगा। प्रेम जिसे आपने पैदा किया, जो आपकी मिल्कियत है, आपने किसी के हृदय में प्रेम पैदा किया, आपकी मिल्कियत हुई क्योंकि आपने पैदा किया, उस पर आपका हक है। उस चीज को कोई विस्मृत कर दे, चीज आपकी है क्योंकि आपने पैदा किया है, कोई भुला दे आपका प्यार। कितने सारे गाने बने हैं, साथी तेरा प्यार झूठा है, है पुराने एक से एक गाने याद होंगे आप लोगों को। और एक और इस पे याद आता है मुझे, प्रेम रोग पिक्चर का गाना, भंवरे ने खिलाया फूल, फूल को ले गया राजकुंवर, याद है? भंवरे तू कहना न भूल, फूल तुझे लग जाए मेरी उम्र। बड़ा प्यारा सा गाना है, बहुत मार्मिक गीत है और मेरे हृदय के बेहद निकट भी रहा है। तो उस प्रेम को, उस पुष्प को, पुष्प क्या है यहां पर? प्रेम का प्रतीक है। भंवरा जो उसका प्रेमी है, उसने उस पुष्प को पैदा किया, उसने उसको खिलना सिखाया, उसने उसको बल दिया, अपने प्रेम से सींचा।
और कोई और लेके चला गया, क्योंकि फूल उसके प्यार को भूल गया था। तो ये कवि की कल्पना है, लेकिन आज एक ज्योतिषी का शोध इस पर लगेगा और एक ऐसा ब्रह्मास्त्र निकलेगा, एक ऐसा दिव्य अस्त्र निकलेगा जो पूरी तरह से आपके इस प्रेम को किसी के भी हृदय में जीवित रखने के लिए पर्याप्त माध्यम बनेगा। इस उपाय को, इस प्रयोग को आप जब चाहें कर सकते हैं, जिस भी तरह से चाहें कर सकते हैं। थोड़ा सा इंतजार करिएगा, बताएंगे हम, लेकिन पहले जान लेते हैं आज का दिव्य पंचांग। वैसे एक बात कहना भूल गया, इस समय हम अहमदाबाद में ही हैं, कल से मिल जाएंगे आप लोगों को गाजियाबाद में। अपॉइंटमेंट्स हो चुके हैं। दिनेशवा का नंबर आपके सामने चलता रहता है, आप फोन कर सकते हैं निन्यानवे दस उनतीस अठारह पचास। आज का पंचांग, ज्येष्ठ माह शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि, चंद्रमा तुला राशि में, नक्षत्र आज का है विशाखा, योग रहेगा सिद्ध, तदनुसार दिनांक 24 जून, दिन रविवार, संडे। राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, जो बहुत अशुभ होता है, जिसमें कोई भी नया और शुभ काम नहीं करना चाहिए, अन्यथा काम बर्बाद हो जाता है। गुलिक काल का समय, राहु काल का पहले नोट कर लीजिएगा, चार बजकर तीस मिनट से शाम छह बजे तक, और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजे से लेकर के चार बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल वो समय होता है जिसको हम मोहब्बत से गुडलक काल कहते हैं। इसी वक्त पर आप जो चाहे आरंभ कर सकते हैं, प्रत्येक कार्य आपके बनेंगे। शुरुआत करते हैं प्रत्येक ग्रहों के द्वारा प्राप्त राशिगत फलों को, जो राशि आपकी है, moon sign, according to moon sign. हमने इस पर एक फ्रंट पर वीडियो डाला हुआ है, एक सौ चार हजार लोग, मतलब एक लाख चार हजार के आसपास लोग देख चुके हैं। जो प्रश्न आपके मन में आते हैं कि अपनी राशि कौन सी मानी जाए। कुछ लोग भारतवर्ष में रहते हुए अंग्रेजों की औलाद बन जाते हैं और सनसाइन देखने लगते हैं, उनको सनसाइन पर बहुत ज़्यादा विश्वास होता है। सनसाइन का रोल हमारे जीवन में लगभग ना के बराबर होता है जब तक आप इंडिया में हैं, भारत में हैं। इंडिया हमने इसलिए कहा क्योंकि हम अंग्रेजों की बात कर रहे थे जो सनसाइन देखते हैं। हम भारतीय लोग हैं, हमारे इमोशंस बहुत मायने रखते हैं। हम किसी को जब एक बार कुछ सोच लेते हैं, मान लेते हैं, तो बस मान ही लेते हैं। तो ऐसा कुछ मानने की कला चंद्र ग्रह से विकसित होता है और उसी ग्रह की राशि को हम अपनी राशि मानते हैं। उसी चंद्रमा के नक्षत्र के चाल के आधार पर महादशा का निर्धारण हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा हमारे लिए चंद्रमा नहीं होता, हम भारतीयों के लिए ये माँ होता है। ग्रह के रूप में माँ होता है, वैसे माँ होती है। चलिए अब हम ग्रहों की बात कर लेते हैं। आज के समस्त ग्रह किस जगह पर किस स्थिति में बैठे हैं इसकी चर्चा कर लेते हैं। सूर्य बुध मिथुन राशि में, शुक्र राहु कर्क राशि में, चंद्रमा तुला में बृहस्पति के साथ, शनि धनु राशि में स्थापित रहेंगे, मंगल केतु भी मकरस्थ हैं।
चलिए शुरुआत करते हैं अब आप सबके आज के पूरे दिन के हाल को, अर्थात आपके सबसे सटीक भविष्य फल को। रविवार का दिन, मुझे पता है अभी जस्ट सो करके आंख खुली होगी आपकी, हो सकता है चाय बगल में रखी हो या आने वाली हो। आज का दिन तो सोते सोते बीतता है। वैसे बहुतों के लिए तो रोज़े इतवार रहता है। भगवान भला करें ऐसे निठल्लों का। आइए शुरुआत करते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर। सबसे पहले मेष राशि, एक दिव्य राशि है। मंगल आपका भैया अभी उच्च का चल रहा है, कुंडली में इसकी स्थिति बहुत मजबूत है, बहुत यूनिक स्थिति है। तो आज दबदबा करके जो चाहें आप जगमगाते हुए पा सकते हैं। शुभता आपके साथ कंटिन्यूटी में बनी रहेगी। आज माता पिता के साथ कुछ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड आज थोड़ा सा मुलाकात करने से परहेज करें, नहीं तो ये मुलाकात मुकालात में तब्दील हो सकती है, जो कोई नहीं चाहेगा कि मुकालात हो जाए। है आज मेष वालों के लिए दो स्थितियां थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती हैं। अगर किसी को आपने पैसा दिया तो वापस मिलने की संभावना बहुत शून्य रहेगी। साथ ही साथ अगर अपने खुद से ड्राइव करेंगे आज तो चोट चपेट की संभावना प्रबल है। शुभ रंग भूरा, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर। वृषभ राशि, आज मां के साथ कुछ वाद विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है। आज चंद्रमा की स्थिति बृहस्पति के साथ होने के कारण और आपकी कुंडली में छठे में होने के कारण मातृपक्ष वीक रहेगा। That means may be आज मां के स्वास्थ्य पर कुछ धन खर्चा हो जाए। आज वृषभ वालों के लिए लंबी यात्रा अवॉइड करने का दिन है। कोई मित्र आज आपके साथ मुलाकात कर सकता है, किसी के साथ भेंट वार्ता हो सकती है। एक अच्छी शुरुआत आज कर सकते हैं अगर कोई नया काम आप शुरू करने के लिए विचार किए थे। आज वृषभ राशि वालों के लिए कला और मनोरंजन के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज खुशखबरी का दिन रहेगा। आज शादी भी तय हो सकती है। शुभ रंग आपके लिए बसंती, दैट मीन्स ऑरेंज, चौंसठ प्रतिशत का भाग्य, सिक्सटी फोर। मिथुन राशि, पड़ोसियों के साथ विवाद हो सकता है। आज आपका वाहन कोई उधार मांगने आए तो वापस शायद करने में आनाकानी करेगा या फिर वाहन आपकी आज दुर्घटनाग्रस्त हो सकती है। तो आज किसी को गाड़ी उधार मत दीजिएगा। पड़ोसियों के साथ संबंधों को मधुर रखिएगा। बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा। वीकेंड है तो क्या हुआ, लेकिन आज बाहर खाना ना खाएं तो बेहतर रहेगा, नहीं तो पेट की दिक्कत परेशान कर सकती है। किसी के साथ झूठा वादा आज कतई न करिएगा और जितना हो सके अपने आप पर भरोसा रखिएगा। आज मीडिया से जुड़े लोगों के लिए विशेष खास दिन है। अगर आप राजनीति से भी संबंध रखते हैं तो आज कुछ बड़ा वादा कर सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी, साठ। कर्क राशि, चंचलता आपके लिए आज घातक होगी। आज दोस्ती में समय दीजिएगा।
दिन मनोरंजन से भरपूर रहेगा। धन की स्थिति मजबूत रहेगी। आज माता-पिता के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। कोई बहुत पुरानी समस्या से भी आज मुक्ति मिल जाएगी। प्रसिद्धि आपकी जरूर होगी। माता-पिता की सेवा करके उनका आशीर्वाद लेने का प्रयास करें, क्योंकि कर्क वालों के लिए मंगल की नीच दृष्टि आपकी राशि को दूषित कर रही है। भाई बहनों के साथ झगड़े को अवॉइड करिएगा, लड़ाई झगड़ा आज ना करिएगा। अगर आपकी राशि कर्क है तो जितना हो सके खुद पर नियंत्रण रखें वाणी के साथ। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। सिंह राशि, गुस्सा तो कतई न करिएगा, नहीं तो स्थिति ठीक नहीं रहेगी। यह मत भूलिएगा कि कोई आपका भी बाप है, तो अपने अहंकार से आज बचने का प्रयास करिएगा। कहने का उद्देश्य यही है। ईश्वर पर भरोसा रखिएगा, सात्विकता के साथ रहिएगा। आज लड़ाई झगड़े से पूरी तरह से अपने आप को बचाइएगा। मां के साथ वैचारिक विषमता को दूर करने का प्रयास करिएगा। चल अचल संपत्ति का क्रय विक्रय आज कर सकते हैं। आज बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। शॉपिंग में भी आज टाइम बीतेगा। सिंह राशि के बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड आज जरूर टहलने जाएं, थैला लेके शाम को आएंगे, वो भी मुफ्त का। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। अब ये ना पूछेगा तिरसठ माने कितना होता है, आजकल के बच्चों को वैसे नहीं पता होता है। हमारी भी बिटिया कई बार कहती है कि पापा उनहत्तर मीन्स कितना, तो जब कहते हैं सिक्सटी नाइन कहती है अच्छा सिक्सटी नाइन, अरे ये दादा रे दादा यही विडम्बना है। कल्चर वैली का ख्वाब हमने इसीलिए देखा है कि हमारी संस्कृति को हम ठूस ठूस करके जिंदा रख सकें। और कल्चर वैली का जो टैगलाइन आज हमने अचानक से सोचा है, आज ही याद आया है, वो टैगलाइन जिस पर हम अप्लाई कर देंगे, करने जा रहे हैं, कल्चर वैली नीचे डॉट डॉट क्रिएटिंग गॉड, हम भगवान बनाएंगे। टैगलाइन पहले हमने सोचा था शिक्षा भी संस्कार भी, अब हमने सीधे इंग्लिश में डाला है, भाव हिंदुस्तानी और आंग्ल को साथ लेकर।
बहुत सारे दृष्टांत मिलते हैं, ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी के विषय में भी मिलता है कि पूरी तरह से वो भारतवर्ष में रहते हुए अंग्रेजी भाषा पर अधिकार प्राप्त कर लिए थे। और हम चार लाइन सीख लेते हैं तो उसके बाद पूछते हैं उनहत्तर माने कितना। अरे दादा रे दादा, शर्म आना चाहिए, नाक रगड़ो चुल्लू भर पानी लेकर के नामुरादों, ये भी कोई बात होती है? भारतवर्ष में है, भारतवर्ष के लिए भुजाओं में फड़कन चाहिए, छाती पर ताकत चाहिए। हिंदुस्तान, हिंदुस्तानी, हम भारतीय हैं, उस पर गर्व होना चाहिए। अभी देखिएगा एक और नया शोध लेकर आ रहा हूं, वो भी बताऊंगा। तो भाग्य प्रतिशत आपका हो गया अड़सठ। कन्या के बाद अब राशि आई तुला। तुला राशि वालों के लिए आज थोड़ा संघर्षपूर्ण दिन है। चंद्रमा बृहस्पति एक साथ हैं, ठोकर लगेगी आज, कोई चीट कर सकता है। आज प्रेम के मामलों में जल्दीबाजी ठीक नहीं रहेगी। शादी तय करने जा रहे हैं बेटी का या बेटे का तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, घर परिवार में कहीं झूठ बोलकर शादी ना कर दी जाए। आजकल बहुत ऐसा चलता है, जाति आदि तो झूठ बोलिए देते हैं, साथ ही साथ छुपा जाते हैं, जिस फर्जी डिग्री दिखा देते हैं बच्चे का, और अरे बाप रे इतना लूट पर झपूट मना मचा है इसमें कि बता नहीं सकते। तो अगर भोग है आपके जन्मांक में तो आपको ऐसे लोग टकरा जाएंगे जो चीट करने वाले होते हैं, जो धोखा देने वाले होते हैं। तो आज तुला राशि वालों को बहुत संभाल कर चलना है, संभल कर चलना है। साइन वाइन करने में भी ध्यान दीजिएगा। तुला के लिए शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत पचास। हमने नीला पहना है लेकिन हमारा तुला नहीं है, हमारा वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि अब आगे आ रही है। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए बाहर का भोजन अवॉइड करने का दिन रहेगा। आज आराम पूरा करिएगा, रेस्ट जितना हो सके करिएगा, थके थके से रहेंगे। मेहनत रंग लाएगी, कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है। विदेश से कुछ विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा। आज वृश्चिक राशि वालों को अपने क्रोध पर अंकुश रखना है। फेक कमिटमेंट आज न करें तो बेहतर रहेगा। जितना हो सके अपने मित्रों पर कंसंट्रेट करें और मित्रों को पहचानने की कोशिश करें। आज प्रेम संबंधों के मामले में भी अधीर नहीं होना है, अन्यथा समस्या बढ़ जाएगी, दिक्कत में आ जाएंगे। वृश्चिक के लिए शुभ रंग आज के दिन बादामी और भाग्य प्रतिशत पैंसठ। धनु राशि, शिक्षा में मन लगाएं, नई नौकरी के लिए प्रयास करें।
स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, लापरवाही नहीं। जब देखो तब दूसरे की चिंता। धनुराशि वाले हो क्या? अगर कोई आपकी ज़्यादा केयर करे तो पूछ लीजिएगा। Are you Sagittarian? देखिए, आप लोग के साथ थोड़ी थोड़ी सी इंग्लिश पे हम भी हाथ साफ कर लिया करते हैं। हो सकता है कहीं कभी जीभ भी साफ ही हो जाए बोलते बोलते। वो बोलते हैं ना कि speaking makes a man perfect. अब थोड़ा सा ग्रामेटिकल अगर कुछ दोष वोष आ जाएगा तो संभालिएगा। तो ये धनु राशि वालों का लक्षण होता है केयरिंग नेचर, कुछ ब्रदरली कुछ फादरली टच लेकर के चलते हैं, मदरली भी कह सकते हैं, महिला भी तो हो सकती है धनु की। पीला रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, अच्छा दिन कहा जा सकता है। आज मजबूती के साथ आगे आएंगे। आज पिक्चर उक्चर देखने जाने जा सकते हैं आप, मूवी देखने का प्लान कर सकते हैं, लेकिन खान पान पे बहुत एहतियात बरतना होगा आपको। अगर आपकी राशि मकर है तो आज ज़बरदस्ती किसी के ऊपर अपने विचारों को थोपने से बचिएगा। आपकी एक निगेटिव इमेज सामने वाले के मस्तिष्क में बन सकती है जो आपके लिए घातक होगी और शुभता से परे रहेगी। मकर वालों के लिए आज बच्चों से संबंधित कोई जो समस्या चली आ रही थी उससे मुक्ति मिलने का दिन आ गया है। शुभता आपके साथ रहेगी। जितना हो सके खुद को स्ट्रांग बनाने का प्रयास करिएगा, मजबूत रखने का प्रयास करिएगा। मजबूती मिलेगी तो सब कुछ मिल जाएगा। मकर के लिए शुभ रंग सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी साठ। कुंभ राशि, आज जिससे स्नेह करते हैं उससे झगड़ा न करिएगा। मतलब आपके माता पिता, भाई बहन, पति पत्नी, जो भी कुंभ राशि के हैं आप अगर, तो अपने प्रियजनों से आज लड़ाई झगड़ा मत करिएगा। एक रिश्ता आज खो सकते हैं और रिश्ते पर हमने बहुत सारे स्पीच दिए हैं, भाषण दिए हैं, सुन लीजिएगा, अच्छा भी लग सकता है। आज जो कुंभ राशि के हैं, उधार के लेन देन से भी परहेज करें। जमीन और वाहन में आज इन्वेस्ट कतई नहीं करना है, उसमें दिक्कत आ सकती है। आज कुंभ राशि वालों को एक और हिदायत है, पश्चिम दिशा की यात्रा अवॉइड करिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत सड़सठ। अंतिम राशि मीन, छक कर पिटारा खुल रहा है। कुछ बहुत यूनिक होगा, कुछ बहुत अच्छा होगा, कुछ बहुत शुभ होगा। हो सकता है शादी भी तय हो जाए। क्या शादी को शुभता में ले रहे हैं? अरे भैया, ये तो सबसे अशुभ चीज है अगर देखा जाए। अब इसका रीजन किसी भी शादीशुदा वाले से पूछ लीजिएगा, अब हम क्या बोले अपने मुंह से। <laughs> तो शुभता हम अगले मामले में बताए थे, ब्याह के मामले में वो शुभता नहीं, उसको निगेटिव वे में लीजिएगा तो शादी तय हो सकती है आपकी। खैर जो कपाट किडिंग हम कर रहे थे आप लोगों के साथ, थोड़ा मस्ती मस्करी कर लेते हैं। आज संडे है, थोड़ा नाच गा लीजिएगा। जितना हो सके आज पेंडिंग कामों को निपटा डालिएगा। बृहस्पति और चंद्रमा की युति इस मामले में आपको आज बहुत हेल्प करने जा रही है। आज मीन राशि वालों के लिए शुभ रंग गुलाबी है। भाग्य प्रतिशत बम बम, स्क्रीन पे देखिए 77। तो बस थोड़ी देर में हम प्यार नहीं भूलने देंगे। एक और गीत याद आ रहा है इस पर, हम भूल गए रे हर बात लेकिन तेरा प्यार नहीं भूले। क्या क्या हुआ दिल के साथ लेकिन तेरा प्यार नहीं भूले। पुराने गीतों का बहुत शौकीन हूँ मैं, इसलिए सारे गीत अचानक से याद आ जाते हैं। एक विषय पर 50 गाना तो हम आपको बता ही सकते हैं, 10-5 प्लस माइनस कर लीजिएगा। तो प्रकृति की कृपा है, पंचमस्थ सुग्रही शुक्र की कृपा है। आज यही किया जाएगा, किसी का प्यार कोई नहीं भूलने पाए। इस विषय को एक अलग एंगल से हम लेकर आए। विषय जो हमको मिला था वो तो सिर्फ भूलने को लेकर मिला था, लेकिन इसको एंगल हमने दे दिया प्यार ना भूले कोई, एक डिफरेंट एंगल, क्योंकि सामान वामान भूलना तो सब नॉर्मल चीज़ है, और हम ठहरे एबनॉर्मल, वो पागल वाला, लेकिन पॉजिटिवनेस के लिए, सकारात्मक सोच के लिए हम पागल हैं। तो याद है क्रिएटिंग गॉड, यहां पर भगवान क्रिएट किए जाते हैं। वाह, भगवान राम कृष्ण अल्लाह जीसस नहीं, हाँ, भगवान गुणों में, देव देवत्व से बनता है। देवत्व कुछ गुण विशेष है। आएंगे कभी इस विषय पर आएंगे हम। अभी तो आज बस कल्चर वैली का टैग लाइन दिया हूं, क्रिएटिंग गॉड। गॉडेस भी कर लीजिएगा, बच्चियां भी तो रहेंगी। बहुत कुछ सुधार अभी होना बाकी है, लेकिन पहले जान लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष जा, वृषभ ता, मिथुन चा अक्षर, कर्क टा, सिंह वा अक्षर, कन्या मा, तुला सा अक्षर, वृश्चिक या, धनुधाक्षर, मकर खा, कुंभ था अक्षर, मीन छा।
ये खास शुभ भाग्याक्षर हैं। इन्हें सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखिए और 24 घंटे के लिए अपने पास रख लीजिए। कल जो अक्षर दिया था दो भागों में करके किसी वृक्ष के नीचे, पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। अब आज का सक्सेस की एक ऐसी कुंजी जो पूरे दिन के भाग्य के ताले को खोल के रखती है आपके सामने। तीन काली मिर्च खाकर घर से प्रस्थान करिएगा। ये छोटा सा प्रयोग है, बहुत पहले एक बार और आप लोगों को इस प्रयोग से रूबरू करवाया था, तो कुछ लोगों के कमेंट आए थे, आचार्य जी आज की सक्सेस की बड़ी तीखी निकली, काली मिर्च जो खाएगा उस बूझेगा। चलिए अब आज का सबसे दिव्य, महादिव्य, महाशुभ ब्रह्मास्त्र। तो कुंडली में क्या-क्या योग होते हैं जिसके कारण कोई किसी का प्यार भूल जाता है, सेल्फिश हो जाता है, स्वार्थी हो जाता है। प्यार कई रूप में दिखाई देता है। एक पड़ोसी को हमने दस हजार रुपया दे करके प्यार दिखाया, भैया हम बहुत प्यार करते हैं, तुम्हारे गाढ़े वक्त में हम दस हजार रुपया दे रहे हैं। इसके बाद वो सामने से जयरमी भी ना करें, भाग जाए। या फिर हमको ज़रूरत पड़ी अचानक से, बाबू जरा साइकिल देना, हम दो मिनट में भी आते हैं पड़ोस से, मेहमान आ गए हैं, बिस्कुट लाना है। नहीं नहीं, उसकी तो हवा ही निकल गई थी, अरे उसका तो ब्रेक ही फेल है। अब बताओ, अरे एहसान फरामोश हूँ, शर्म करो, कोई अपना विश्वास दिया है, बात विश्वास की होती है। और जो प्रेम करता है वो तो सब कुछ न्यौछावर कर देता है, सब लुटा देता है, उसके पास बचा क्या। प्रेम में कंडीशन नहीं होता, मैंने कई कार्यक्रमों में बताया है, कंडीशन नहीं होता। उपाय आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी जल्दी नोट करिए फटाफट। एक पत्ता लीजिए किसी भी पेड़ का, किसी भी पौधे का, तोड़ भी सकते हैं, नीचे से उठा लीजिए, हरा हो, छेद छूद ना हो। उस पर सिंदूर रखना है, एक दो चुटकी सिंदूर रख दीजिएगा, लाल वाला रखिएगा, पीला वाला नहीं, मतलब ऑरेंज वाला नहीं, लाल वाला। तीन चुटकी हल्दी डालिएगा, हल्दी पीली वाली ही होती है, हल्दी और किसी रंग की होती नहीं है। एक बूंद सरसों का तेल, अब ये ना पूछिएगा ये क्या होता है, फिर सब मिला दीजिए। इसके बाद इसके ऊपर एक दूसरा पत्ता रख दीजिए और ऐसे मिलाइएगा कि सामान गिरने ना पाए, थोड़ा सा उसमें स्पेस बना लीजिएगा। अब इसे ले जा करके शिवलिंग पर रखना है। कंडीशन एक है, शिवलिंग होना अनिवार्य है, इसका कोई ऑप्शन नहीं होगा कि शिवलिंग का मतलब मंदिर में शिवलिंग ना हो तो आप लोग पूछते हैं ना कमेंट में, ये, ये ना हो तो बड़ा अजीब सा लगता है। मतलब हर जगह ऑप्शन चाहिए है, हर जगह ऑप्शन। अरे इतना भी ऑप्शन की जरूरत थोड़ी ना होती है। उदाहरण बहुत कुछ दे सकते हैं इस पे, लेकिन अब चुप हो गए, मुंह न खुलवाओ। शिवलिंग पर रखते समय उस दौरान एक लंबी सांस खींचकर उसका नाम जपिए जिसके हृदय में आप बसे रहना चाहते हैं। किसी भी रिश्ते को इसमें आप जोड़ सकते हैं, माता पिता, भाई बहन, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, किसी का भी नाम इसमें आप जोड़ सकते हैं, आपके लिए पॉजिटिव होगा। इसे किसी भी संडे को, रविवार को करें, मतलब आज पूरा दिन पूरी रात कर सकते हैं। आज संडे है, इसके बाद किसी भी संडे को भी किया जा सकता है। महिलाएं शुद्धि अवस्था में ही करेंगी, लड़कियां शुद्धि अवस्था में करेंगी, बाकी चाहे जब कर सकते हैं। शर्त एज यूजुअल ओनली टू, बताना जरूरी है क्या? नंबर एक नो नॉनवेज, नंबर दो स्टोन्स सत्यानाश करते हैं। इस पृथ्वी पर बस एक ही चीज है जो आपका कभी नाश नहीं चाहेगा, वो है आपका एस्ट्रो फ्रेंड, जो हम हैं आपके सामने हैं। एको हम द्वितीयो नास्ति न च भूतो न च भविष्यति, याद रखिएगा। आज अहमदाबाद में एक दो लोग आए थे, कह रहे हैं सच में आपने कई वीडियो में कहा है कि हम एडिक्शन दे देते हैं, तो मम्मी देखती थी, बेटी बार बार कहती थी क्या है इसमें जो तुम इतना देखती रहती हो संतोषी जी संतोषी जी। तो वो एक ऐड आता ना कि मेलोडी खाओ खुद जान जाओ, मम्मी ने कहा खुद ही देख ले। अब भैया वो देखी <laughs> उसी के हाथ से नहीं छूट रहा, छूट ही नहीं रहा है, लगी हुई है चौबीस घंटे। हम तो शर्मा गए, हमने कहा अच्छा कुछ ऐसा दिख गया क्या। देखिए आप लोग मत शर्माइएगा, हंसते रहिएगा, हंसाते रहिएगा। इस पृथ्वी का सबसे नेक काम है, इस ब्रह्मांड का सबसे नेक काम है हंसना और हंसाना। एक बहुत अच्छा सा विषय लेकर के आएंगे रात में, एंजॉय करिएगा, हंसते रहिएगा, हंसाते रहिएगा और देखते रहिएगा नक्षत्र 27। और वह लोग बाट जोहत रही आवतानी भागलपुर बिहार हॉन्टेड सीरीज का पहला एपिसोड लेकर। कीप वॉचिंग नक्षत्र 27। नमस्कार। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।